नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आपका एक नए वीडियो में। आज हम बात करेंगे आत्महत्या और आत्मचिंतन में क्या अंतर है और एक व्यक्ति के लिए, एक स्टूडेंट के लिए, एक किसी भी इंडिविजुअल के लिए क्या ज़रूरी है। अगर वो डिप्रेशन में है उसे आत्महत्या करनी चाहिए या उसे आत्मचिंतन करना चाहिए। चलिए देखते हैं। तो दोस्तों, पहले मैं आपको बताना चाहूँगा national crime record bureau NCRB, NCRB national crime record bureau ने ये बताया है, a student commit suicide every hour in India. हमारे इंडिया में हर घंटे एक बच्चा suicide करता है। कितनी दुखद बात है, हर घंटे एक बच्चा मरता है। कभी आपने सोचा कि इसका क्या कारण है? What is the reason behind it? क्या रीज़न है इसके पीछे? ऐसा क्यों हो रहा है? जो बच्चे हमारे देश का भविष्य हैं वो हर घंटे मर रहे हैं। तो दोस्तों जानते हैं कि इसका रीज़न क्या है। तो दोस्तों पहला रीज़न इसका ये है कि कॉलेज और स्कूल, वहाँ पर जो स्ट्रेस है, जो इश्यूज़ हैं, इश्यूज़ किस तरीके के? भाई पहला इशू हम समझ सकते हैं कि होमवर्क का प्रेशर। दूसरा issue discrimination between the students. कोई बच्चा अच्छा है, कोई बच्चा बुरा है। अच्छे बच्चे को प्रमोट करते हैं टीचर्स, बुरे बच्चे को जो है वो डिमोट करते हैं, जबकि होना चाहिए उल्टा। मैं ये नहीं कहता सब बच्चे, मतलब जो बच्चे अच्छे उनको छोड़ दो, जो अच्छे बच्चे उनको अप्रिशिएट करो, लेकिन जो बच्चे ख़राब हैं उनको हमें भी प्रमोट करना है, उन्हें भी साथ देना, उनके साथ भी हमें चलना है। तो पहला रीज़न तो यह है कि स्कूल्स में जो है, जो बच्चों के साथ होता है डिस्क्रिमिनेशन, ये चीज़ आप ध्यान रखिए। दूसरी बात, दूसरा क्या इशू है? तो दोस्तों दूसरा इशू है ड्रग्स एंड डिप्रेशन। हम जानते हैं जैसे जैसे अर्बन कल्चर बढ़ रहा है, दिल्ली, मुंबई, पुणे, बेंगलोर, हैदराबाद, चेन्नई, ये जो अर्बन कल्चर आया है हमारे इंडिया में, जब से क्या हुआ, ड्रग्स का भी कल्चर बढ़ना शुरू हो गया। बच्चों में ड्रग्स लेने की आदत बढ़ गई, सिगरेट पीना, अल्कोहल लेना, ये आम बात हो गई है। पार्टीज़ करना, भाई दुनिया भर की पार्टीज़ होती हैं, बर्थडे पार्टी अलग होगी, एग्ज़ाम एग्ज़ाम साल में चार बार होते हैं तो हर बार अलग पार्टी होगी, और पार्टी भी कैसी, डांस होगा उसमें, डांस होगा, सिगरेट्स चलेंगी, अल्कोहल पिया जाएगा, ड्रग्स लिया जाएगा, हीरोइन, कोकीन, मतलब जो इनएक्सेसिबल भी होते हैं वो भी उन बच्चों को आराम से मिल जाते हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि हमारी सोसाइटी के सोसाइटी के अंदर ये चीज़ें बहुत ज़्यादा अंदर डीपली इंडल्ज हो चुकी हैं, जो हमें मालूम ही नहीं कि मतलब कहाँ से बच्चों को ये चीज़ मिल रही है। जो पेरेंट्स हैं वो अनअवेयर हैं, जबकि बच्चों को वो चीज़ मिल रही है। ठीक, अगर वो चीज़ ना मिल, नहीं मिले तो बच्चे परेशान हो जाते हैं, वो उनको डिप्रेशन में जाना पड़ता है। और इस वजह से अगर वो चीज़ नहीं मिले या पेरेंट्स अवॉइड करें उस चीज़ को, या उनके पास पैसे ना हो परचेज़ करने के लिए, तो वो एक इतना बड़ा स्टेप भी उठा सकते हैं कि वो आपस में वो अपना अपने suicide भी कर लें, ठीक है, आत्महत्या कर लें। दूसरा, तीसरा रीज़न क्या है दोस्तों इसमें, ब्रोकन फैमिलीज़। हम देखते हैं जैसे जैसे हमारा अर्बन कल्चर बढ़ रहा है, ठीक है, तो फैमिलीज़ जो हैं न्यूक्लियर फैमिलीज़ का प्रमोशन हो, हो चुका है। भाई पहले क्या था, गांव थे, विलेजेस थे, तो विलेजेस में क्या था कि विलेजेस में जॉइंट फैमिली थी। जॉइंट फैमिली थी मतलब भाई दादाजी हैं, ताऊ हैं, चाचा हैं, बड़े भाई हैं, बड़ी बहन है, सब साथ में मिलते मिलते मिलके रहते थे। कोई प्रॉब्लम हुई डिस्कस करा, सॉल्व हो गई, चलो जी। कहीं जाना है, टाइम नहीं पापा को, तो चलो भाई जो चाचा हैं वो जा रहे हैं, ताऊ हैं वो जा रहे हैं, बाबा शाम के टाइम खेलने जा रहे हैं या कहानी सुना रहे हैं, अम्मा जो है अम्मा के साथ हम मस्ती कर रहे हैं, कहानी सुन कहानी सुन रहे हैं। मुझे खूब याद है कि जो कि जो डेली रात में लाइट नहीं आती थी, डेली रात में हमारी दादी हमें कहानी सुना देती थी, ठीक है, जिससे हमारा एंजॉयमेंट भी होता था और मनोरंजन भी मनोरंजन भी होता था इस चीज़ से। तो लेकिन आज वो ख़त्म हो चुका। आज क्या है, फैमिलीज़ न्यूक्लियर हैं, मतलब केवल फैमिली के अंदर कौन रह गए हैं, मदर और फादर, दो लोग रह गए हैं और उनके बच्चे, ठीक। अब भाई फादर तो जॉब करते ही करते हैं, मदर भी जॉब करने वाली हैं आजकल तो, ठीक। अगर दोनों जॉब करने वाले हैं तो ये बच्चा कहाँ जाएगा, ये किससे अपनी बात शेयर करेगा, ये किससे अपनी बात शेयर करेगा, किसके पास ये जाएगा, वो चीज़ हमें जाननी है ना। अब इनको कोई मिलता नहीं बात करने के लिए, तो ये क्या होते हैं, अपनी बात को शेयर नहीं कर पाते। कुछ बेड़ा गर्क कर दिया किसने, सोशल मीडिया ने, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, टिकटॉक, इन लोगों ने जो इनका कम्युनिकेशन था पेरेंट्स से वो बिल्कुल ब्रेक कर दिया। कुछ तो इनके पास टाइम नहीं था फादर मदर के पास, कुछ ये जो सोशल मीडिया आया इन्होंने अपने एक वर्चुअल फ्रेंड्स बना लिए अपने आसपास, जो वर्चुअली तो इनसे कनेक्ट हैं बट रियली इनसे कनेक्ट नहीं हैं। जब इन लोगों के पास टाइम होगा तो ये इनसे बात करेंगे, अदरवाइज़ ये अपनी प्रॉब्लम्स को लेके परेशान रहेंगे और वो परेशानी इतनी बढ़ जाती है कि एंड में आके वो suicide जैसा गलत कदम उठा लेते हैं। इसके बाद दोस्तों रीज़न आता है एकेडमिक स्ट्रेस का। भाई होता क्या है कि जो है हर पेरेंट्स का एक सपना होता है कि मेरा बच्चा मुझसे आगे निकले, मेरे बच्चे के जो मार्क्स हैं, परसेंटेज हैं वो अच्छे आएँ, मेरा बच्चा टॉप करे, मेरा बच्चा इंजीनियर बने, मेरा बच्चा डॉक्टर बने, मेरा बच्चा ये बने, मेरा बच्चा वो बने। बट बच्चा क्या बनना चाह रहा है वो नहीं पता हमें। शुरू से ही जैसे बच्चा होश संभालता है, अपना स्कूल जाना शुरू कर देता है, उसको शुरू से कहा जाता है आपको अच्छे मार्क्स लेके आने हैं, आपको टॉप करना है, आपको फलाना बच्चे से आगे निकलना है। तो दोस्तों ये तो सोचो कि आप ये सब चीज़ें बता रहे हो उसको, इससे बच्चे पर क्या फर्क पड़ रहा है, बच्चे के अंदर स्ट्रेस लेवल बढ़ रहा है। उसे जब भी वो घर से निकलता है ना बाहर, तो उसके माइंड में ये डर रहता है कि जो आज जो मतलब जो बच्चा मुझे मिलेगा जिससे मेरा कंपटीशन है, मैं उससे कितना आगे निकल पाया। जब वो एग्ज़ाम हॉल के अंदर बैठता है तो जब वो एग्ज़ाम लिखने बैठता है तो उसके माइंड में ये रहता है कि मैं एग्ज़ाम पूरा कर पाऊँगा नहीं कर पाऊँगा, क्या मुझे याद है या नहीं याद है। इस चीज़ के चक्कर में इतना स्ट्रेस उसको होता है। फिर उसके बाद जब रिजल्ट आता है, रिजल्ट आता है तो बस केवल वो इसी उधरपन में लगा रहता है कि अगर गन ख़राब आ गया तो मम्मी क्या कहेंगी, पापा फिर दोबारा जो है मुझे कमेंट करेंगे, ताने मारेंगे, ये कहेंगे वो कहेंगे, मेरे फ्रेंड के नंबर मुझसे ज़्यादा आएंगे, वो मेरी मजाक उड़ाएगा। ये सब स्ट्रेस बहुत बड़ा हो जाता है दोस्तों, एंड में आते आते बहुत बड़ा हो जाता है और कुछ बच्चे इसको नहीं झेल पाते, खासकर जो न्यूक्लियर फैमिलीज़ के अंदर है, माँ तो बच्चे झेल ही नहीं पाते। भाई जॉइंट फैमिली में फ़ायदा ये होता है, जो दादाजी होते हैं या दादी होती हैं उनको एक्सपीरियंस होता है, वो बच्चे का चेहरा देख के पहचान लेते हैं कि भाई ये परेशान हैं, उनके पास सॉल्यूशन भी होते हैं। लेकिन न्यूक्लियर फैमिली के अंदर तो पेरेंट्स के पास टाइम ही नहीं है, ठीक। तो इस इस वजह से क्या होता है कि देखिए जो प्रॉब्लम बच्चे की है, बेसिक प्रॉब्लम है, वो पेरेंट्स नहीं जान पाते हैं, नहीं जान पाते हैं तो इस वजह से वो डिप्रेशन में आ जाते हैं बच्चे और फिर ये suicide suicide का अटैम्प्ट ये करते हैं, ठीक। इसके बाद जो है, जो मुझे दिखता है रीज़न बड़ा, वो है tight study schedule. Tight study schedule दोस्तों हम अपने बच्चों से बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट करते हैं, हम अपने बच्चों से बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट कर लेते हैं कि हमारा बच्चा भाई स्पोर्ट्स में भी अच्छा हो, हमारा बच्चा डांसिंग में भी अच्छा हो, हमारा बच्चा स्टडीज़ में भी अच्छा हो, हमारा बच्चा सब चीज़ में अच्छा हो, मतलब एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में वो बहुत बढ़िया हो, प्लस स्टडीज़ में अच्छा हो। तो उस उस वजह से उसको सब चीज़ में अच्छा करने के लिए हम उसका शेड्यूल इतना टाइट कर देते हैं कि वो उस शेड्यूल के अंदर फिट नहीं बैठ पाता। हम उसके हम उसके लिए कोचिंग ज्वाइन करवा देंगे, भाई एक क्लब ज्वाइन करवा दिया जहाँ पर स्पोर्ट्स सीख रहा है, एक डांस क्लास ज्वाइन करवा दी जहाँ वो डांस सीख रहा है, एक स्टडी का ट्यूशन घर पे पढ़ाने के लिए आ रहा है, ट्यूशन पढ़ रहा है। बेचारा वो बच्चा अपने बारे में सोच ही नहीं पाता, जो उसके मन में करने के लिए है वो कर ही नहीं पाता, इस वजह से उसके अंदर स्ट्रेस रहता है, ठीक। और वहीं जय ट्वेल्थ के बाद जब भाई अब ट्वेल्थ के बाद क्या रास्ता बचता है, इंजीनियरिंग बचता है या फिर मेडिकल बचता है अधिकतर बच्चों के पास, तो कहाँ जाएंगे भाई, बड़ी बड़ी कोचिंग्स में जाते हैं। कोचिंग वाले और महान हैं, कोचिंग वाले उनको समझते हैं कि भाई आगे बंधुआ मजदूर आ गए हैं, अब इनको बांधो और इनसे मजदूरी करवाओ। सुबह चार बजे से लेकर के रात के नौ बजे तक का शेड्यूल ऐसे बांध देते हैं कि भाई ये गुरुकुल के मास्टर हो गए हैं, यही बन गए हैं विश्वामित्र और वशिष्ठ जी, यही जो है हमारे बच्चों का कि नैया पार कराएंगे, वो ये सोचते हैं। सुबह ना उठो तो पनिशमेंट, ठीक, टाइम पे ना पहुँचो कोचिंग तो पनिशमेंट। मैं ये नहीं कहता कि जो शेड्यूल शेड्यूल से चलना गलत बात है, मैं ये नहीं कहता भाई। अगर आपका बच्चा टाइम टेबल फॉलो कर रहा है it is good, but time table ऐसा तो बनाओ जो उसके अकॉर्डिंग हो। थोड़ा टाइम टेबल इतना मतलब टाइट मत कर दो आप कि उसे टाइम ही ना मिले बिल्कुल अपने बारे में सोचने का, थोड़ा गैप दीजिए।
एक एक्टिविटी से दूसरे एक्टिविटी में शिफ्ट करने के लिए थोड़ा टाइम दीजिए बच्चे को, जिससे कि जो है उसे समझने में टाइम मिले, रिकवर होने में टाइम मिले। भाई कोई बच्चा खेल के आया बाहर से, फिर एकदम पढ़ने बैठ गया, कैसे हो जाएगा पॉसिबल? एक तो उसने फिजिकल वर्क किया, आते ही मेंटल वर्क कैसे हो जाएगा? नहीं हो सकता ना। तो ये चीज़ सोचनी पड़ेगी। पेरेंट्स को बहुत ज़्यादा इस समय अवेयर होने की ज़रूरत है, खासकर लॉकडाउन में तो बहुत ज़्यादा, क्योंकि इस समय बच्चे घर पर हैं, केवल पेरेंट्स के ताने सुन रहे हैं। मैं समझ रहा हूँ, ये नहीं पढ़ता, वो नहीं पढ़ता, स्कूल बंद है, कैसे करेंगे, पता नहीं क्या फ्यूचर रहेगा, ये सब चीज़ें हैं। तो इस समय पेरेंट्स को बहुत ध्यान देना ज़रूरी है, ठीक। उसके बाद जो मैं समझता हूँ रीज़न है वो है लैक ऑफ जॉब्स और जॉब में फेलियर। ये एक बहुत बड़ा रीज़न है यंग जो यूथ है हमारा उसके लिए, जिस वजह से वो suicide करते हैं। फॉर एग्जांपल, मैंने बीटेक किया, मैंने बीटेक किया अपनी कोई फील्ड है, सपोज़ मैंने मैकेनिकल से किया या मैंने सी एस कंप्यूटर साइंस से किया, और बीटेक जब मैं बीटेक करा था मेरे बड़े सपने थे कि भाई मुझे गूगल में जॉब मिलेगी, मुझे इसमें जॉब मिलेगी, और बीटेक ख़त्म हो गया, मुझे जॉब नहीं मिली। कोई बात नहीं, मैंने हिम्मत जुटाई, मैं बड़े सिटीज़ में गया जॉब ढूंढने के लिए, मैंने वहाँ पे इंटरव्यूज़ दिए, जॉब नहीं लगी, मैं निराश हो गया, कोई बात नहीं। तो कुछ बच्चे होते हैं भाई ये जो स्ट्रगल है वो नहीं कर पाते, उस वजह से वो गलत स्टेप लेते हैं। चलो भाई जॉब लग गई, छोटी मोटी जॉब लग गई, ठीक। वहीं मेरे जो फ्रेंड्स हैं उसकी जॉब अच्छी लगी, तो मेरा कंपटीशन किससे हो गया, मेरे फ्रेंड्स हो गया, मुझे इससे आगे निकलना है। बट क्या हुआ, जो कंपनी है मेरे फ्रेंड की वो अच्छी है, मेरी कंपनी थोड़ा ख़राब है। जो कंपनी मेरे फ्रेंड की है वो उसको ज़्यादा इंसेंटिव देती है, ज़्यादा चांस है प्रमोशन के, मेरी कंपनी में इतने नहीं है, तो मैं उस चीज़ से परेशान हूँ। तो एक्चुअली जो मेन रीज़न है suicide का वो है परेशानी, सेटिस्फेक्शन ना होना। मैं समझता हूँ suicide का जो मेन रीज़न है that is dissatisfaction, that is dissatisfaction. अगर हमें सेटिस्फेक्शन नहीं है अपने आप से तो हम परेशान रहेंगे, हम डिप्रेस रहेंगे, ठीक है। इस वजह से क्या करेंगे, हम गलत स्टेप उठाएंगे। तो क्या मतलब क्या करें, मेन है जो इस वीडियो बनाने का मतलब मेन मोटो था वो ये था कि भाई अगर हम परेशान हैं, अगर हम डिससेटिस्फाई हैं, इतनी राम कहानी मैंने बता दी लेकिन मेन चीज़ पे नहीं, अगर मैं अगर हम डिससेटिस्फाई हैं, अगर हम डिप्रेस्ड हैं, अगर हम सैड हैं, तो आखिर हम क्या करें? हम अकेले, हम अलोन हैं, आइसोलेट हैं, हम अकेले हैं, हम क्या करें? suicide करें या फिर सेल्फ कम्यूनियन करें? भाई हम suicide करें, अपनी ज़िंदगी ख़त्म कर दें, या फिर हम सेल्फ कम्यूनियन करें, मतलब कि आत्मचिंतन करें। क्या करना चाहिए? तो दोस्तों suicide करने से क्या होगा? suicide करने से आप अपनी लाइफ ख़त्म कर दोगे। ये सबसे ईजी तरीका है प्रॉब्लम से बचने का। सबसे ईजी वे है कि अपनी जो प्रॉब्लम्स हैं उनसे दूर भाग जाओ, और कैसे भाग जाओ कि अपने को ख़त्म कर लो। This is not the right way. Main चीज़ समझनी है हमें कि आखिर जो डिप्रेशन है, या फिर जो डिससेटिस्फैक्शन है या फिर जो सैडनेस है वो टेम्परेरी है या परमानेंट है। मैं समझता हूँ डिप्रेशन, सैडनेस या डिससेटिस्फैक्शन ये कभी ये परमानेंट नहीं हो सकती। It all based on situations, ये बेस्ड होती है सिचुएशंस के ऊपर। सिचुएशन उस टाइम कैसी है उसके अकॉर्डिंग हो सकता है कि आप डिप्रेस्ड हो या आप डिससेटिस्फाई हो या आप सैड हो। समय एक जैसा कभी नहीं रहता और समय हर मर्ज की दवा है। टाइम जो है is not remains always same, time keeps changing. तो ध्यान रखो इस चीज़ को भाई कि टाइम जो है सबका एक जैसा कभी नहीं रहेगा। तो आत्मचिंतन करो, सबसे बड़ी बात है। जब भी आप परेशान हों, छोटे बच्चे हों या बड़े बच्चे हों या पेरेंट्स हों, आत्मचिंतन करिए, सोचिए आखिर जो ये प्रॉब्लम मेरे सामने है क्या ये परमानेंट रहने वाली है? नहीं ना। तो जब तक है तब तक या तो शांत रहो, मतलब आप मत करो रिएक्ट उस चीज़ के ऊपर, नहीं तो हिम्मत से सामना करो उसका। सामना कैसे कर सकते हैं तो उसके लिए आपको करना पड़ेगा आत्मचिंतन। बैठो, मतलब एक कमरे में बंद होके आप बैठिए, आप सोचिए, यहाँ बैठे हुए हैं आप, आप सोचिए कि आखिर जो है जो मुझे प्रॉब्लम है वो किस वजह से है, उसका हल कैसे निकल सकता है। हल निकलेगा ज़रूर। अगर आपको समझ नहीं आ रहा, आपने सपोज़ एक घंटा टाइम स्पेंड किया, एक कॉपी लेके बैठे, पेन लेके बैठिए, आपने लिखा कि मुझे दिक्कत कहाँ पर है, आपने सबको नोट डाउन किया। अब सोचो कि ये क्या ये प्रॉब्लम मैं खुद से सॉल्व कर सकता हूँ? नहीं। अगर नहीं कर सकते हो तो ऐसा बंदा आप लिखो उस डायरी के अंदर ही कि मेरा, मैं किससे हेल्प लूँ, अपने दादाजी से लूँ, अपनी दादी से लूँ, अपने फादर से लूँ, अपनी मदर से लूँ, अपने बड़े भाई से लूँ, अपने सिस्टर से लूँ, या अपने टीचर्स से लूँ, या अपने फ्रेंड्स से लूँ, या जो आपके वर्चुअल फ्रेंड्स हैं उनमें कोई ऐसा फ्रेंड हो आपका जिससे मैं हेल्प लूँ, तो उससे बात करो। दोस्तों जब तक बात नहीं करोगे तब तक आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होने की। इतने लोगों में कोई ना कोई ऐसा ऐसा तो मिल जाएगा आपके रिलेटिव, एक रिलेटिव में इतने लोगों में ऐसा कोई ना कोई मिल जाएगा कि आपको कहीं ना कहीं से हेल्प ज़रूर मिल जाएगी। हेल्प भी नहीं मिलेगी तो कम से कम आपने अपने मन की परेशानी रखी तो रखोगे तो आपको खुद आपका मन हल्का होगा। ठीक, सबसे बड़ी बात है कि जो है आप इस चीज़ को जानो कि डिससेटिस्फाई क्यों हो, डिससेटिस्फाई क्यों हो, और क्या ये डिससेटिस्फैक्शन को आप दूर कर सकते हैं खुद से, नहीं तो किस की हेल्प चाहिए वो आपको मालूम होना चाहिए। ठीक, इसके अलावा भाई पेशेंस बहुत ज़रूरी है लाइफ में। पेशेंस, कोई चीज़ आसानी से नहीं मिलती है, जिसको मिल जाती है वो उसका लक है। देखो जब भी आप परेशान हो ना, मैं तो ये कहता हूँ जब भी आप परेशान हो तो चाहे अपने से नीचे वालों को देखो, जिसको आसानी से मिल गई उसको मत देखो भाई, उसे मिल गई, आपको नहीं मिली ना, तो आप जैसे और बहुत लोग हैं आपसे भी कठिन परिस्थिति में वो लोग रह रहे हैं और आप, आपसे अच्छे, आप, आपसे अच्छे बनने की वो उनकी चाह है।
तो आपको जो है, आपको अपने ऊपर वालों को देखकर मोटिवेट होना है और जो आपसे नीचे तबके के हैं उनको देख के इंस्पायर होना है। बात समझ में आ रही है? ये चीज़ है। तो दोस्तों मैं समझता हूँ आपको समझ में आया होगा कि हाँ भाई suicide और सेल्फ कम्युनियन में क्या बेहतर है, suicide करना ज़रूरी है या फिर आत्मचिंतन। मैं तो यही राय दूंगा कि आत्मचिंतन करेंगे आप तो एक तो आप अंदर से खुद स्ट्रांग होंगे, आपके अंदर जो कमी है वो आपको मालूम चलेगी और आप कुछ बेहतर कर पाएंगे। बड़ी बड़ी जो प्रॉब्लम्स आपके सामने आएंगी आप उनको दूर कर पाएंगे अगर आप आत्मचिंतन करते हैं। तो दोस्तों ये जो वीडियो थी ये मैंने बनाई थी सभी बच्चों के लिए और जो भी हमारे दोस्त यूथ है हमारे देश का उसके लिए। अगर आपको वीडियो पसंद आई है, आपको लगता है कि इसमें कुछ ऐसी बात कही गई है जो आपको छुई है दिल से और आपके काम की है, तो वीडियो को लाइक करिए और शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। तब तक के लिए धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।